अब दोस्तो आज के सुड़े में आपके साथ में अमेजिंग टिप शेर करने वाली हूँ जो आपकी बहुत ज़ादा काम आने वाली है मेरे चानल पर आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग टिप्स मिलते रहेते दोस्तो वह भी रोज इसलिए अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब ने के तो सब्सक्राइब चल्दी से चल्दी कर लीजे और बेल आइकन के साथ ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मेरी आपको सबसे पहले मिल जाएंगी चल्दी वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो हम अपने चेरे का बालों का धियान रखते ही हैं लेकिन हम अपने हाथ पैरों का धियान रखना भूल जाते हैं तो आज की जो गजब की रेमेडी है आपके हाथ पैरों के लिए हाथ पैरे अगर सूरे की हानी कारकेड़ों के वज़े से टैन हो जाते हैं इस remedy का result बहुत ही गजब का है दोस्तों आपके skin tone एक से दो shade lighter हो जाएगी इस remedy को बनाने के लिए सबसे पहला ingredient जो मैंने आप लिया है वो है इनो आप इनो का कोई भी pouch ले सकते हैं इनो क्या होता है दोस्तों इनो में citric acid होता है, sodium bicarbonate होता है नेचर में ये acidic होता है, आपको keval यहाँ पे इनो का इस्तमाल नहीं करना है इनो के साथ आपको करना है glycerine का इस्तमाल और इनो के साथ यदि आप glycerine का इस्तमाल करते हैं तो ये आपको बहुत ही गजब का result देता है क्योंकि glycerine जो होती है न दोस्तों यह हमारे तवचा को moisturize करने का काम करती है हमारी तवचा में यह नमी बनाए रखती है और इसकी इनी खूबियों के कारण mostly beauty products में glycerine का इस्तमाल किया जाता है glycerine आपके skin को soft smooth करता है और dryness को दूर रखता है और इनो के साथ यदि हम glycerine का इस्तमाल करते हैं दोस्तों तो यह हमारे skin के लिए बेहादी जाता फायदिमन है इन दोनों का ही मिश्रन हमारे skin को moisturize रखता है साथ ही हमारे skin tone को lighten करता है sun tan को remove कर हमारे skin को glowing बनाता है आप एक पूरा इनो का पाउच ले ले आप इस मिश्रन को अपने हाथों पर लगाएं अपने पैरों पर लगाएं यदि आपकी गर्दन जो है वो हल्किल की dark होने लग गए है तो गर्दन पर भी आप इस मिश्रन को लगा सकते हैं अब इनो में आपको मिलाना है glycerine को पहले हैं इसमें हम एक चमच glycerine मिलाएंगे और जरुवत पढ़ने पर और थोड़ा सा glycerine हम इसमें add करेंगे दोस्तो इस remedy के एक बार्स के ही इस्तमाल से आपको फर्क महसूस लगने लगेगा आपकी skin जो है वो shine करने लगेगी चमकने लगेगी और साथ ही साथ दोस्तो लाइटर भी लगेगी इस pack को जब आप use करते हैं कुछ बातों का आपको धियान भी रखना है दोस्तो कि जब भी आप इस इनो के pack को बनाते हैं तूरंधी बनाने की बाद आपको इसे use करना है और इस mission को ज्यादा समय नहीं लगा के रखना है अपने skin पर आपको केवल 30 सेकेंड के लिए ही आपकी skin पर लगा के रखना है हाथ पेरो पर लगा के रखना है उसकी बाद आप इसे wash कर सकते हैं और लगाने की बाद आपको बिल्कुल भी अपने skin पर इसे रगड़ना नही है केवल आपको apply ही करना है तो यह देखिए दोस्तो करीब एक से देड़ चमच glycerine हमें एक इनो पैकेट में लगी और glycerine आपको इसमें धीरे धीरे ही mix करना है एक साथ mix नहीं करना है यह जो मिश्रन हमारा बन करके तयार हुआ ना दोस्तो यह आपकी skin पर बहुत ही करने का काम करेगा इस remedy का कोई भी side effects नहीं दोस्तों बिल्कुल safe remedy मैंने आपकी साथ में शेयर करी है दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से आप mix कर लें लेकिन एक बात का धियान रखे कि आपकी skin यदी बहुत साथा sensitive है तो इस remedy का इस्तमाल आप ना करे अगर आपके क बाडी पार्ट में अपके हाथ पेरों पर कहीं पर भी चोट लगी है तब आप इस remedy का इस्तमाल ना करें आप चाहें तो पैच टेस्ट भी कर सकते हैं वैसे इस remedy का कोई नुकसान नहीं दोस्तों क्योंकि इनों का इस्तमाल हम खाने के लिए करते हैं हमारे पेट के लिए कर अपने ब्रश की सहायता से लगाए आपको इसे रगड़ना नहीं है केवल लगा के छोड़ देना है और कम से कम 30 सेकंड के लिए चोड़े उसके बाद आप इसे वाश करेंगे आप रिजल्ट देखनेंगे ना दोस्तों आपको कमाल का रिजल्ट मिलेगा हमारे हाथ पेरों से गंदगी को हटा देता है ये इनों का पैक और साथ ही हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाता है और गर्मी का मौसम चल रहा है गर्मी के मौसम में सूरे की हानीकार किर्णों से हम हमारे हाथ पैर काले पढ़ने लगते हैं तो ऐसे में यह पैक आपको बहुत फाइदा कराएगा आपकी स्किन पर रिंकल्स को आने से रोखेगा आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा बस 30 सेकंड तक आप इस पैक को लगा के रखे उससे ज्यादा नहीं और इसके बादा वाश कर लें इसमें इससे आपकी स्किन बहुती सॉफ्ट बनेगी आपकी स्किन में रूखा बन नहीं आएगा आपके सामने ही मैं हाथ को वाश करके बता रही हूँगी कितना गजब का इसका करते हैं इडली वगेरा बनाते हैं तब इसका इस्तमाल करते हैं इसलिए हमारे स्किन पर यह बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता है इस रेमिडी का आप 10 दिन में इक बार इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों आप इस रेमिडी को जरूर ट्राय करें रेमिडी आपको बहुत जदा पसंदाने वाली है अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी इंफर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले वीडियो को हो सके तो ज्यादा स्यादा शेयर करने की कोशिश जरूर करें अपने दोस्तों म